हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो एसवी चैनल कैसे हैं आप सब लोग उमीद करती हूं सब लोग अच्छे होंगे तो फ्रेंड्स देखिए आज मैं आपनों के साथ में नेहा हरबल महंदी का जो रिव्यू है वो शेयर करने वाली हूं यह महंदी बहुत ही अच्छी होती है बहु कि हमारे बालों को हमेशा जो है देखवाल की जरुवत पड़ती है अगर आप देखवाल नहीं करते हैं तो बहुत ज्यादा रूखे सुखे हो जाते हैं तो यह महंदी अगर आपके बाल सफेद है तब भी आप इसको लगा सकते हैं अगर आपके बाल सफेद नहीं है तब पूल होते हैं ग्रीन टी होती है करी पत्ता होता है तो यह सारी चीजे जो है हमारे बालों के लिए बहुत ज्यादा फायदे मंद होते हैं तो यह इस पर देखें रेट 12 रुपे पड़ा है लेकिन यह 10 रुपे में आ जाती है और बहुत ज्यादा फायदे मंद होती है इसको जड़न्यट के जरुवत नहीं होती है बस एक बार आप इसको भीगो दीजिए और उसके बाद अपने बालों पर अपलाई कर लीजिए बहुत इजी होता है वैसे भी जो हम लोग बाहर के कलर लेके आते हैं उसको लगाओ तो अगर आपके एक दूबाल सफेद हैं अगर आप उसको लगातार यूज करते हैं तो जो बाकी के बचे कुछे बाल है वो भी सफेद हो जाते हैं तो इसलिए जो है केमकल वाली चीजों से बचिए और जो ने है इसके और अपलाई करने महासानी होती है अगर अपने हातों से प्लाई करते हैं तब यह पहुत जदा हाथों पे नहीं बश जाधा ज़्यादा एक से दो दिन इसका कलर रहता उसके बाद छूट जाता है आप चाहें तो इसको ब्रस से भी अपलाई कर सकते हैं मैंने ब्रस स कैसे अप्लाई किया जाता वो बताया है पिछले वीडियो में तो आप उस वीडियो को भी देखिएगा आपको पसंद आएगा और इस महंदी को भीगोने के बहुत अलग अलग तरीके हैं तो मैं आगे जो है एक एक करके आपको सारे तरीके बताऊंगी वीडियो के जरीए औ और मैंने अप्लिकेशन करके दिखा दिया कि कैसे अप्लाई किया जाता है और मैं इसको भीगोने का तरीका भी दिखाऊंगी बिल्फुर सिंपल तरीका होता है अगर आप इसमें और चीजीजे Alcohol करना चाहते हैं तो वह भी तरीके हैं मैं सारे दीजी देंखर के